आपका स्वागत है आई एम बल्राम गुर्जर असिस्टेंट पॉप्रिशन नभवार्थी टीचर टुने कॉलेज जबूर तो दोस्तों आज में राहस्तान का सामान ज्यान भाग चौदे को लेकर उपस्ते थूँ जैसा कि हम पिछली कच्छा में राहस्तान के दुर्व कुम्बलगड़ दुर्व के बारे में चर्चा कर रहे थे कुम्बलगड़ दुर्व के निर्माता कौन थे उनकी इस्तिती क्या थी उनका इत्यास क्या रहा था इन सब के बारे में हमने चर्चा की तो कुम्बलगड़ दुर्व जो है कुम्बलगड़ कि दुरू जैसा कि हमने बताया था इनके जो इसके जो निर्माता तो असो के पुत्र संप्रती थे यानि कि असो के पुत्र संप्रती परंतु इसका जो जीर्डो दार कराया था वो कुमा ने करवाया था जीर्डो दार वो कुमा ने करवाया था अब बाताती है इसके बास्तुकार की बास्तुकार हर दुर का एक एहम भूंका रखता है तो बास्तुकार इसके हैं मंदन और इनकी एक पुस्टक है रूप मंदन रूप मंदन ग्रंथ है जो की टोटल किस से रिलेटेड है वास्तुकार से यानि की कुमा ने की बास्तुकार है वो मंदन है मंदन की जो पुस्टक है रूप मंदन ग्रंथ जो की पूंड ते बस्तुकलाते सम्मंदत है यानि बस्तुकला से सम्मंदत होने के कारण इसका जो कलाक कार्य है वो बहुत ही अकि उत्तम है क्योंकि मंदन अकि उत्तम बास्तुकार माने जाती है इसके अलावा जब हम बात करते हैं कुमलगण दुर की तो कुम्भरगड दुर्ग में ऐसे कौन-कौन सी सासक थी जिन्होंने अपना बच्पन बिताया था हम उन सासकों के बारे में बात कर लेंगे जिनका बच्पन कुम्भरगड दुर्ग में बिता था तो उन में है कुम्भरगड दुर्ग में जिनका बच्पन बिता था तो ऐसे सासक कौन-कौन से नम्मर एक है पिर्थवी राज पिर्थवी राज सिसो दिया दोस्तो इसको पिर्थवी राज जो सिसो दिया है ये इनका एक दूसरा नाम हो रहे है यानि कि इनको उड़ना राज गुमार के नाम से भी जाना जाता है उड़ना राज कुमार यानि कि पिर्थवी राज सिसो दिया एक ऐसे सासक थे जिनका बच्पन किसमें नकला था कुम्बलगट दुर्ग में बीता था और जनका दूसरा नाम था उड़ना राज कुमार दो पर है महारणा सांगा महारणा सांगा का बच्पन भी इसी कुम्बलगट दुर्ग में बीता था नेक्स्ट है उडेसिन जो की बिस्प्रसिद्धें इनका बच्पन भी इसी कुम्बलगट में बीता था नेक्स्ट है महारणा परताब कहने का मतलब पृत्वी राज सिसो दिया महारणा सांगा उडेसिन और महारणा परताब ये चारों सासक ऐसे थे जिनका बच्पन कहा निकला था कुम्बलगट में निकला था इसके अलावा कुम्बलगट की तलेटी में जो पृत्वी राज सिसो दिया है कुम्बलगट की तलेटी में पृत्वी राज सिसो दिया की छत्री बनी हुई है है जिसे उड़ना राज कुमार की छत्री भी कहा जाता है यानि कि कुम्बलगट की तलेटी में एक छत्री बनी हुई है जिसको क्या कहा जाता है उड़ना राज कुमार की छत्री कहा जाता है कुम्बलगट दुर्ग के बारे में जब हम बात करते हैं तो जो कुम्बलगट दुर्ग है इसकी एक ममता और त्याग में मूरती जिसका नाम था पन्ना धाय तो इसी पन्ना धाय ने कुम्बलगट दुर्ग में उड़ै सिंग की रक्षा की थी और आसा देवप्रा के पास लालन पालन करके उद्यसीन का लालन पालन किया और 1537 सिपी में इसी कुम्बलगट में राच विशेक करवाया था तो इस बात के लिए भी कुम्बलगट पर सिद्ध है कि त्याग की मूरती पन्ना धाय के द्वारा आसा देवप्रा जो की एक कुम्बलगट दुर्ग के किलेदार माने जाते थे यानि किलेदार थे उनके देखरेख में लालन पालन किया और 1537 में उदे सिंग का राच विशेक इसी कुम्बलगट दुर्ग में हुआ था इसके अलावा कुम्बलगट दुर्ग की एक और विशेष्टा है कि कुम्बलगट दुर्ग नौ मई 1544 सीसीवी में मारणा प्रताब का जन भी इसी कुम्बलगट दुर्ग में हुआ था जैसे कुम्बल गड़ दुर्ग में पन्ना धाय के द्वारा उदे सिंग कुः कुम्बल गड़ दुर्ग में पन्ना धाय के द्वारा उदे सिंग कुछ छिपा कर आसा देवपुरा जो की वहां के किलेदार थे यानि की आसा देवपुरा के पास लालन पालन करवाया गया था यानि की आसा देवपुरा के हैं लालन पालन करवाया था किसका उदेशीन का और कुम्बल गड़ दुर्ग के किलेदार थे जिनका नाम था आसा देवपुरा और इसके अलावा यानि की जैसे कुम्बल गड़ दुर्ग में जो लालन पालन किया था वो किन ने किया था आसा देवपुरा में लेकिन इसी कारेकाल में क्या हुआ था कि उदेशीन लालन पालन करवाया था और यहीं पर 1537 इसवी में उदेशीन का राज्यव हिसे राज्यव हिसे हुआ था केने का मतलब कुम्बल गड़ दुर्ग के सासक बन गए थे उदेशीन उनका राज्यव से हुआ था यह सब किसमें हुआ था कुम्बल गड़ दुर्ग में हुआ था कि नेक्ट है कि कुम्बल गड़ के बारे में और कहा जाता है कि जो कुम्बल गड़ गुरु में उसी में मारना प्रताप का जन लोगा था तो यानि कि कि नो मैं पंद्रे सो चालीस इस्वी में कुम्बल गड़ दुरु में मारना प्रताप का जन्म हुआ था और इसी कुम्बल गड़ दुरु में मारना प्रताप का जन्म हुआ था और वो जहां जन्म हुआ था विश्यस का वो इस्थान था यानि कि आपको पहले मैंने बताया था कि जो कुम्बल गड़ दुरु है कुम्बल गड़ दुरु और कटार गड़ दुरु दोनों नौ मैं 1547 में कुम्मलगण दुर में महारणा प्रताब का जन हुआ और विशेश कर जो इस्थान था वह था क्या यह वारणा प्रताब जन हुआ जहां प्रताब जहां महारणा प्रताब का जन हुआ उस इस्थान का नाम बादल महल उस इस्थान का नाम था बादल महल कटा आगए केने का मतलब बादल महल कटार गड में किनका जन हुआ था महारणा प्रताब का जन हुआ था जो की कहां इस्थान थैं कुम्बलगड में ही इस्तित है जिसको हम पहले पता चुके हैं आपको क्योंकि कटारगड जो दुर्ग है वो कुम्बलगड दुर्ग का ही लगु दुर्ग है और उस बादल मेल में उस बादल मेल कटारगड में महारण प्रताब का जन्ग हुआ था इसी के उत्तर दिसामें यानि कि इसी के उत्तर दिशा में जो जहला देव बाब्डी थी और उसी उत्तर दिशा में मामा देव कुंड था यानि कि ये दो इस्थान थी कुंबल गड के कटार गड के बादल महल जो की कहा इस्तित था कटार गड कटार गड के यानि कुंबल गड के बादल महल के उत्तर दिशा में उत्तर दिशा में जाला बाब की बाब्डी उत्तर दिशा में जाला बाब की बाब्डी और मामा देव कुंड था जहां पर कुंबा के पुत्र उदा ने कुंबा की हट्या की थी केहने का मतलब जो कुंबल गड का बादल महल था जो कटार गड में इस्तर था उसके उत्तर दिशा में जाला बाब की बाब्डी और मामा देव कुंड था जहां पर कुंबा के पुत्र उदा ने कुंबा की हट्या की थी ये भी इस्तान अपने आप में बहुत ही प्रशिद्ध है इसके बाद आता है कुंबल गड़ दुर्ग के अंतरगा तो दर्सनी इस्तान यालिकी जैसे चित्व तोड़ गड़ दुर्ग में दर्सनी इस्तान थे ऐसे ही क्या है कुंबल गड़ दुर्ग में भी दर्सनी इस्तान हैं जो बर्तमान में लोग दर्सन करके लाब उठाते मामा देव का मंदिर नेक्ट है कुम्भ स्वामी विश्णु मंदिर देखें दोस्तों आपको याद रखना है कि कुम्भ स्वामी विश्णु मंदिर और एक हमने पहले बताया था जो चितार गड़ दुर्व में दर्शनी इस्तल है उसका नाम था कुम्भ श्याम मंदिर कहने का मतलब जो चितार गड़ दुर्व के अंदर गड़ जो दर्शनी इस्तल है उसका नाम है कुम्भ स्वामी विश्णु मंदिर तो इन दोनों में ही कर्डुज होने किया वसकता नहीं लेए अला अला ने वो कुंबल गड़ ये चित्तोड़ गड़ दुर्ग में दरस्नी इस्तल है और ये कंभल गड़ दुर्ग में दरस्नी इस्तल है लेक्ष है नील कंथ महादेव मंदिल यानि कि जो नील कंट मादेब मंदिर है वो भी किसमे इस्तित है कुम्रगरदुर्मर है और जाला जाला बाव की बाबडी जाला इसको जाला रानी की बाबडी ये भी किसमे इस्त्त है कुम्ब स्वामी और शांसोरी कुम्ब गड़ में इस्त्त है इसके अलावा और है, इसमें एक महत्पूनिस्थान, वो है मम्ता और त्याज की प्रतमूर्थी, मम्ता और त्याज की प्रतमूर्थी पन्ना धाय काम महयल, यह भी कुंबलगड़ दूर्व में हिस्थित्ध है, यनि कि इसको क्योटक्र क्यों माना जाता है, मम्ता और त्यार की प्रतमूर्थी इसलिए माना जाता है, क्योंकि इसने अपने बेटे चंदन की, बली चढ़ा कर उधें सीम की रक्षा की थी, इसलिए इनको क्या किता काह जाता है मंता ओर त्याथ की पिर्ट मूर्ति कैने का मतलब जो दर्सनी रिस्ता लें वह कुंबलगड में मामा देव काboys बेस्ट मंदिर कुम स्वामी बिश्नु मंदिर नीलकंट मादे मंधिर जहला रानी की बावणी मंता और त्याथ की पिर्ट कुरती पन्नाधाय का महर और इसके अलावा कुम्मलः गण्डूर्ग कुरेटग और कुम्मलः ढ़क विसेचता है अपने सुना होगा की जो कुम्मरघ्दुर्ग गहां इसतेता है राजसमंदृशिले में यानि कि कुम्मरघ्दुर्ग है राजसमंधृ जिलिय में इसतेता है राजसमंद के पास 123 कंतरोदी जो ikke देश्थ है आपने सुना होगा कि यह पर करीभ और क iba टाय ट्यूंब की फैक्टरी के लिए प्रिसिद्ध है युक्ट की फैक्टरी कहां पर है कांक रॉली में इसकी अलावा कांक्रॉली में एक दुर्ग है तोहन जिसका नाम है तोहन दुर्ग, तो केने का मतलब तोहन, दुर्ग, कांक रॉली, कांक रॉली, राज समंद, तोहन, दुर्ग, कांक रॉली, राज समंद में इस्तित है, कहां इस्तित है, राज समंद में इस्तित है, वो क्या है इसकी मुख विशेष्था है कि जो तोहन दुर्ग कांट्रोली है इसको 2013 में यूनसको द्वारा विश्व दरोवर की स्थ्रेडी में रखा गया था यानि विश्व दरोवर गोसित्य किया गया था अब यह दोस्तों याद रखना है कोई जरूरी नहीं एक ही यह 2013 में कांट्रोली का तोहन दुर्गी रखा हो और दुर्गों का भी नवमा सकता है लेकिन यह निश्यत है कि 2013 में यूनसको द्वारा विश्व दरोवर गोसित्य किया गया था किसको तोहन दुर्ग को और 2018 में भारत सरकार द्वारा इस पर पांच रुपे का डाग टिकेट जारी किया गया यानि इस तोहन दुर्ग की ये विश्यता है कि इसमें तोहन दुर्ग कांदरों में रासमन मिश्व देता है और 2013 में यूनसको दारा विश्व दरोवर गोसित्य किया गया था और 2018 में भारत सरकार द्वारा इस पर पांच रुपे का डाग टिकेट जारी किया गया था तो ये था दोस्तो कुम्बर गड़ के बारे में और कुम्बर गड़ के अंतरगत जो कटार गड़ है उसके बारे में भी हमने तुमात मक अड़न किया आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में धन्वा